आपका बहुत धन्यवाद, आरक्षिन महिलाओं के आरक्षिन का जो बिल है, पहले तो इस पार्लेमेंट में जितनी भी हमारी महिला रिप्रेजेंटेटिव होके गही है, उनका दल्च से नमन करना चाहोंगी, और आज जितनी महिलाएं इस सदन में हैं, जो रिप्रेजेंट कर रही है, उनका सभी का में दिल से नमन और अभी नंदन भी करना चाहोंगी, बेनी वाले भाईया, भाईया, माखला मेंबर इस पीकिंग, प्लीज सब्सक्राइब, राजेस्तान के इलेक्षन है, हनुमान बेनी वाले भाईया, हमको सभी को पता है, नमनीदी, प्लीज सब्सक्राइब, प्लीज सब्सक्राइब, कि उनकी जो इच्छा, उनका जो सपना है, कि महिला इक्वेली में ट्रीटू, उनका सिर्फ भाषन में मान सम्मान ना हो, उनके अधिकारों के लिए भी, उनका बिल ये पार्लमेंट में आना चाहिए, इस लिए, इस देश के हमारे आदर्निय प्राइम मिनिस्टर जी का भी, दिल से मैं धन्यवाद करूंगी, और इस पार्लमेंट को ऐसा नहीं है, इस पार्लमेंट में बहुत सारी महिला हैं, इस बिल के पहले भी अपने रिप्रेजेंटेटिव बन के आई हैं, सुस्मा स्वराज जी हो, जैल अलीता जी हो, बंगाल की अब की मुख्यमंत्री मंता बैनर जी हो, और मायावती जी हो, यह सभी महिला हैं, अपने अधिकार से लड़कर, किसी ने अभी बहुत अच्छा का, कि बहुत सारे पुर्षों के सामने लड़कर, महिला यहां तक पहुंचती है, इसमें कोई भी, गलत एक भी शब्द नहीं, बहुत सारे चुनोतियों को सामना करके, हम महिला यहां तक ल लाया है हम एक लड़की हैं या हम एक चाइड है ऐसा बोलते हों मैंने अभी कई मेरे मेंबर आफ पार्लमेन को सुना है बहुत खुशी होती है कि ऐसे निर्ने भी बड़े लीडर्स ने अपने परिवार से शुरुवात की और हमारे महाराश्च्र में कई आरक्षन जिल्ला प प्रश्ण पूछना है कि 27 सालों में अगर ये आपकी इच्छा थी आपका सपना था तो 27 वर्षों में आप ये पूर्ण क्यों नहीं कर सके मोदी जी की सरकार को सिर्फ 9 वर्षों है 9 वर्ष में उन्होंने महिला के लिए अधिकारों के लिए ये बिल भी लाया पेश भी किया और हम महिलाओं को ये देश की महिलाओं को इतना confident भी है कि आज वो बिल पास भी होगा और पूरी देश की जनता और महिला जितनी है वो ये आवाज सुन रही है कि मोदी जी ने सि महिलाओं को अधिकार देने का काम ये पार्लमेंट में किया और जिस दिन ये पार्लमेंट में हम पहला दिन कदम रखे हैं जब हम मालक्षमी की पूजा गरते हैं वास्तु पूजन करते हैं तो महिला से शुरुबात करते हैं भारत माता की जय बोलते हैं तो महिलाओं के नाम स किसी नहीं नहीं की. इतनी मंचा अगर सपस्च थी, तो महाराष्टर की बात करते समय, जब हम आरक्षिन की बात करते हैं, तो इनको ये भी उत्तर देना पड़ेगा, कि आज तक महलाएं नहीं कभी मुक्यमंत्री का पद, उन्हें कभी दिया गया, नहीं उप मुख्य मंतरी का पद दिया गया इन्होंने ये भी उत्तर देना चाहिए अगर महिलाओं पे इतना प्यार और विश्वास है तो आज महाराष्ट्र में आज तक महिलाओं पे इतना विश्वास क्यों नहीं दिखाया गया सिर्फ शदों में विश्वाज सिर्फ मतदानों के लिए विश्वाज मज़े लगता है महिलाओं का इस्तमाल आसतक किया गया है मतदानों के दूरा पर मौती जी ने हमारी भाव न formats ऐसा नहीं है कि महिलाओं को आरक्षिन मिलेगा तभी हम लड़के पार्लमेंट में आएंगे नहीं सर हमारे great leaders ने हमारे great heroes ने सभी ने don't disturb सर महिलाओं को बीच में टोकना आपके लिए अच्छा नहीं है मुझे लगता है महिलाओं के अधिकारों की बात तो this parliament has to listen and आपके तरफ से तो ज़्यादा सुनना चाहिए जिनोंने साथ वर्ष राज किया और महिलाओं के सिर्फ मतदान का अधिकार यूज किया बाकी महिलाओं के लिए कभी कुछ नहीं किया नहीं डिकार दिया शुक्षा का अधिकार दिया सर डॉक्टर बाबासाइब अधिकार ने जिनोंने मतदान का अधिकार दिया आज ये पार्लमेंट मोदी जी के द्वारा हमें हमारा अधिकार हमारी ताकत हमारा विश्वास हमारे में फिर चे एक बार जगा है सर लास्ट वान मिनिट कि हम आने वाले समय में बराबरी में खड़े होके हम निर्णे ले सकें सर मैं इतना ही बोना चाहूंगी, चार लाइन, अमीद भाई भी आपे, हमारे अमीद चाजी भी आपर बैठे हैं, सर आप लोगों की भावना हमने साड़े चार वर्षों में ये पार्लमेंट में, सबने महसूस किये महिलाओने, जिस तरीके से एक नई सांसत को आपने मौका दिया हर बाद, अपने विचारियां रखकर हमें चांस की आपने संबत तुम हो, सवभी मान तुम हो, अभी मान तुम हो दिल अपना कभी ना दुखाना, उस विधाता का विधान तुम हो और शर को दिल चांसती हमство इसी नॉर्मल फैमिली से बैक्ग्राउंड को आने वाले समय में बहुत मौका है।